सदियों के इंतिजार के बाद भगवान राम लला की अपने मंदिर में जो भव्य मंदिर का निर्मान हुआ है उद्या में उसमें प्राणपसिष्ठा होने जा रही है इसी महीने इस विशे पर और पूरे आंदोलन पर जो राम जन भूमी मुक्ती आंदोलन चला इतने सालों तक उस पर बात करने के लिए हमारे साथ इस आंदोलन की शुरुवात से जुड़े सबसे प्रभुद्ध और विशेश व्यक्ति पद्मविभूशन जगदगुरु रामानंद आचारे स्वामी रामभद्र आचारे जी हमारे साथ हैं आचारे जी बहुत बहुत स्वागत है आपका इंडिया टीवी पर और मैं आपसे सीधे सबसे पहले यह जानना चाहता हूँ कि एक आंदोलन का एक लंबा इतिहास रहा कई आंदोलन हुए कई बार अटेम्ट हुए अधि हम पांसो सालों का इतिहास देखें करीब सतर पिशतर बार प्रयास हुए और कोई परिणाम नहीं आया फिर बाद में हम देख रहे हैं पिछले करीब 40-45 सालों से आप लोग हैं इसकी फल्श्रृती इस रूप में तो क्या अनुभूती होती है मनमें मुझध तूरी प्रकार की अनुभूत हो रही हैए जैसे 30 में से जुद्धाब्रश के बनवाव प्रस्टात भगवान राम के आयोध्या प्रत्यागमन पर अनुभूत हुए थे आयुध्या वार् था इसको बाबर के सेनापती मीरबाकी ने एक लाख पचहत्तर हजार हिंदू के हत्या करके राम मंदिर तड़वाय था जो कुछ के राम जी के पुत्र कुछ के दोरा बनवाय गया था इसके पच्छात हम लोग पचहत्तर आंदोलन के असफद रहे और लगबग दो लाख हिंदूगों की हत्या भी हुई मत कहूंगा बलिदान हुआ 1984 के 6 एक्टूबर को हम सब लोग मिले कि श्रीय योध्या में उसमें स्वरगी असोक शिंगल जी गिरिराज जी अबईद्यनाथ जी रामचिंद्रदाश जी परमहंश निर्ते गोपालदाश जी और मैस्वयम हम लोगों ने आंदोलन को प्रारम किया और एक प्रतिग्या ले कि अब यह आंदोलन तब तक नहीं विश्वाम लेगा जब तक हम अपने लक्षिकों नहीं प्राप्त कर लेंगे और यह वाक के एह वुद्घोष किया कारियम बाशाधययम देहम बापातययम उस्समें भाजपा की स्थिति संशनकर दो सीटों की थी कि उनीश्ट उठासी में आकर भाजपाप अपनी लगभग असी सीटों के साथ या पचाशी के साथ आई विश्वनात सिंग को समर्थन दिया जब आंदोलन में आदवानी की रथयात्र रोकी गई तब अटल जी थे अटल जी ने समर्थर वापस ले लिया विश्वनात की स सरकारगेरी इसके बाद मुलायम सिंग महां थे ही मुख्य मंत्री 1990 का वह करुण करंदन आज भी नहीं भूलता जब 21 सक्टूबर 1990 और 2 नवंबर 1990 को मुलायम सिंग ने खून की होली कर दी निहत्य रामभक्तों पर गोली बर्शाई गई और सर्यु माता निहत्य रामभक्तों के खून से लाल हो गई पर हम लोगों ने हार नहीं मानी और 6 दिशंबर 1992 को धाचा धाया गया मैं तो कहूंगा कारेश्य वकावतार भग्वान का हुआ इगारा बजकर 45 मिनट से प्रारंब हुआ और 4 बजकर 27 मिनट तक हम सब ने अनुभूती की कि भग्वान का कारेश्य वकावतार ही हो गया था हूँ जहां चा टूटा राम लला जी स्थापित हुए और श्थाई मंदिर बने चबुत्रा बनाया गया फिर टेंट में राम लला जी रहे कांग्रेश सरकार आई नर्शिम्हारा उसमें प्रधान मंत्री थे जहां-जहां भाजपा सरकार ही थी सब मेराश्पर शासन लागू करा गया उस समय जेल हम लोग जेल गये डंडे खाए आठ दिन तक मैं भी जेल में था शत्ना की नजर बंध हुए पुरुष ने इतना तक नहीं ध्यान रखा मुझ पर भी लाठी चार्ज किया मेरी दाहनी कराई यहां से पीछे बीच से टेड़ी हो गये डंडे के कारण पर हम लोग हार नहीं माने और मुकदमे के पर अब मुकदमा चलता रहा अंत्तों गत्वा 2003 की 11 जुलाई से 19 जुलाई के बीच हाई कोल्ट की खंड पीठ लखनों खंड पीठ में गवाही का शास्त्री गवाही का प्रसाक्षि का प्रस्णाया सारे मठाधीस मन्दिराधीस और अचारे जी अमने परे बोलनू शंकराचारी सब मना कर दिये कि मैंने कहां मैं वसिष्ठ गोतिरी ब्रहामन हूं मैं कोल्ट मपस्तित होंगा और दूंगा शाक्ष्य कोल्ट ने पूछा आपको तो दिखता ने आप क्या शाक्षि देंगे मैंने क्या आप कहुंस सा क्षा आप लेना साथे हैं कोल्ट में का शाष्ट्र का मैं ने का तो शास्ट्र के लिए भहती कांखों का वहर सेगता नहीं होती सरबस्स्यलोचनमशा शास्त्रम यह शिनास्द्रोश साद दिन तक हमने साख्ष दिया हमने चاس्व एक्ठीन प्रमा प्रमान तो हमारे लिए यह थावत निकले, चार प्रमान धूमिल थे वो भी मेरे पक्षम ही गए, अन्त में उच्च न्याया लेने जो निरने दिया उसमें भी हमारी जीत हुई, पर उन्होंने थोड़ी से गरबड़ी कर दी थी, कि उन्होंने कह दिया था कि तीसरा भूखं विधर्मियों को भी दे दिया जया इन ज्वाय के लिए, हम संतुस्त नहीं हुए, फिर हमने सुप्रम कोट में आज गया दायर की, और आठ नवंबर दो हजारों नीज को अशोक भूशन जी ने चीव जशिस से कहा कि महोते पहरे जगद गुरुजी का बयान एक बार और नव नॉमबर दो हजारों नीज को निरने आया उसमे बहुत अनुकुल निरने आया कि एयोध्या में अयोध्या के मीतर इने को जमीन नहीं दी जा सकती, एयोध्या के बाहर इने को पांच पांच लेकर जमीन आमंटित की जाती है, मस्जिद बना लें, अब राम मंदिर बन्यकार मार्ग प्रस्रस्त हुआ, भूम पूजन हुआ मार्णी प्रधान मंत्री के द्वारा मैं भी भूम पूजन में था, और अब बाइस दन्वरी दोहजार चोविश को अब बारह बजकर आप राहन बारह बजकर उन तीस मिनट पर पुनर्वसूनक्षत्र में भगवांद राम प्राणप्रधिश्चा के बिधान से अपने गर्व ग्रही में प्रविश कर रहे हैं, तो मुझे तो वही प्रसंता हो रही है, जो मानसकार ने भगवांद राम के प्रत्यागमन के सम्द्ध में कहा था, गुरुजी एक चीज मैं जानना चाहता हूं इसी उपलक्ष में, कि जब पहले जाते थे अउद्या भक्तगण, तो वहां देखते थे उस विवादे धाचे को या खंडित जो पूरा पड़ा हुआ था, तब उन्हें जो अनुबूती होती होगी शायद उसमें दोएश होगा, उसमें पीडा भी होगी, लेकिन अब जब वो देखेंगे इस भव्य मंदिर को, इस दिव्य मंदिर को, तब आप क्या मानते हैं, किस प्रकार का भाव उनके मंद में का था? वही उत्रमने अब दे दिया, त्रेता में जैसा राम जी के लोटने पर भाव हुआ था, अध्या बाव होगा, एक बात मैं और बीज में कहलूं, निरने जी, ये राम मंदिर, देखने में लग रहा है, राम मंदिर है, पर नियाता है, भारत के स्वाभिमान का ये मंदिर है, भारत की मर्यादा का मंदिर है, सनातन धर्म की मंगल का मंदिर है, राम मंदिर, बिलकुल जैसे की कहा जाता है न, वर्षो की जो गुलामी रही, उस मानसिक्ता ने हमारे जो एक तरसे समाजिक जीवन में एक विग्रे पैदा कर दिया था, आपको क्या लगता है, अब इस मं अच्छा देख रहे हैं, और राम विरुधी जाने वो क्या चाहते हैं, हम तो एही कह रहे है, हमको तीन स्थान तो चाहिए, चाहिए, अक्षरक्रम से अ काम, अ से आयोध्या देर, जाहिए, ओ मिल गई, का से हमें काशि विश्वनाच चाहिए, उम्मा से मतुरा क्रिशिज मुझाई जाहिए अब उस दिशा में हम देख रहे हैं के कारे प्रगति पर आप क्या मान रहे हैं क्या इसके बाद जो लक्षे है आगे हम सफल होंगे अच्छा मैं यह और चीज जानना चाहता आपने जैसे मुकदमे की बात कई मुकदमे का जिकर किया उस समें लगबक सभी शंकराचारें को भी अप्रोच अप्रोच किया गया था कोट में अपना पक्षेटने के लिए लेकि अनने मना कर दिया था अब मैंने कहा कि देखो मैं बशिष्ट गोतरी ब्राहमन हूं और मैं भी प्रत्वाद संपन्न ब्यक्ति को जजेज कोई भगवान नहीं होते वह भी पढ़ती लिखते मैं भी पढ़के लिखके आया हूं वे भरे गोल्ड मुड़ संगोल्ड मुड़िस्ट नहों मैंने नवनों गोल्ड मुड़ जीते हैं और मैंने अपने एजुकेशनल करियर में 99 से कभी नीचे देखा ही नहीं मेरे परसेंटेज में इतने रहे हैं वो क्या प्रस्थ न करेंगे मैं देखता हूं गया मैं और भारत माता का आशिरबाद था भागवान राम का प्रशाद कि मुझे चुप कराने के लिए विपक् अशी वकील को 45,000 डालर दिये थे मुझे प्रमान मिल गए या तो जगद गुरुजी को चुप करा दिया जाए या असन तुलित कर दिया जाए या इनकी हत्या कर दी जाए पर कुछ नहीं हुआ मैं अपने एक एक उत्तर में उनके पचास-पचास प्रस्नों को समाप्त करता था अन्य गवाहों को नहों नवनों गहने रूलाया और मैंने साथ देन में उनको उसी प्रकार निर्ट्वर करके रखा जैसे कोई निम्बू निचोड़ देता है और जज को भी कहना पड़ा मुस्रिम जज को कहना पड़ा सहरिवाज डिवाइन पावर हमने देखा आपकी गवाई एक बहुत बड़ा अधार भी बनी उस वक्त जो ये जज्जमेंट आया है काफी सारे चाक्षे अपने रखे थे और शास्त्रों के कई इंटर्पटेशन आपने उसमें रखे जिसमें आपने रामायन का जिक्र किया जिसमें आपने रामायन का जिक्र किया रामायन की चर्चा की उपरिशनों की चर्चा की सत्पत ब्रह्मन की चर्चा की वेदों की चर्चा की मैंने जोतिस की चर्चा की सारी चर्चा की साही चर्चा की तभी तो और बात अभी जो प्रासेंगी किया वो आपसे पूछना चाहता हूँ आपने देखा प्रदान मंत्री इंदर मोधी मौजूद रहें उस वक्त जब प्रांपतिष्टा होगी और शुरू से वो भी इस अंदोलन में उनकी भूमी का रही हमने हमने कई उनके लेख पड़े जिस आपको क्या लगता कितनी यथार्थ होती हुए दिख रही है यह बात 17asına नहीं कि जब रंशेयातरा निकली थी उस समें रस्यात्रा के विजुचापक लुद्र रंगि मोधी थी उसी स्मेश सी मेरी उनकी मित्रता है और सही माउने में में मायने में मित्रता है हम दोनों का बिचारिक जिसे मिलते हैं हम तो समाधिक सर्दभाव चाहते हैं देखे अब विपक्षे के लोक चाहे ना चाहएं नचाह insist gemacht हम तो कही रहे हैं कि स्री राम सब के हैं स्री राम समाज के हैं स्री राम सम्पूरण राष्टर के हैं हमने कभी वेसा कुछ सोचा ही नहीं हम तो कह रहें महाराज अब कीजी सोई सबकर धर्म सही तीत हुई सब कही तो होना चाहिए पर धर्मान उमुजित ही तो होना चाहिए और अभी आप देखें जब बता रहे हैं खुद प्रधान मंत्री जब अभी गए से अध्या थीस तारिक को तब उन्होंने कहा भी के 140 करोड़ देशवासियों को एड्रेस करते हुए का कि सभी उस दिन अपने अपने घरों में दीपक जलाएं तो यह भी एक तरह से जो आप क कि जब हम भगवान राम के स्वरूप की बात करते हैं पहले तो मैं आप से जानना चाहता हूं कि आप किस फॉर्म में उन्हें देखते हैं आपके मन में किस प्रकार का स्वरूप जो है वो अंकित होता है दिखें पहली बात यह अनुभूति का विशे है इसको रिलाइज किया जा सकता है कहा नहीं जा सकता हम तो बहुत प्यारा रूप देखते हैं हम देखते एक संदर्शा बालक निली बादल के समान सुष्रुवित मधर मधर मुष्कवान उखड़े हुए कपोल घुगरारी लटें मंद मंदिश्मित प्यारी प्यारी चीतव प्यारी जान पीतामबर अगे निले शरीर पर इतना सुंदर जैसे तीशी की फूल पर कोई सरसव की फूल का पराग लिप दे तो हम तो बहुत सलोना स्वरूप देख रहे हैं और शायद उसी उसी स्वरूप में जो प्रतिमा अब स्थापत होने वाली है वो श्याम वर्ण के मíchया हम जुलत मुश्ययां टरते हैं तो आप क्या मांन्तिव जो कूल भुष्अ कर रहे हैं वही कौले करें न करें ओनना कए तो निरादार होते हैं औह ऐसे थे शीराम के प्रतशम परते श्डूप का बंद मा较 कि वाल्मीं ने किया वालमी के रामायण के बालकांड के प्रतमसर के इगारहमी श्लोक में नारज कहते हैं समाह समविवक्तांगह श्निद्धबरन प्रतापवान भगवान राम का श्निद्धबरन है तीशी के फूर के समान बरन है नीले बादल के समान बरन है नीले कमल की समान बढ़ने है नीली मनी की समान बढ़ने है और यमुना जल की समान बढ़ने है और मयूर की गले की समान भागवाद राम का बढ़ने है यह भी एक संयोग है गुरुजी के आप भी अपने अम्रुत काल में प्रवेश करने जा रहे हैं देश भी अम्रुत काल में हैं क्या मानते हैं कितना यह आपके अंदोलन का भी एक कोईंसिडेंस देखिए हैं मेरा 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 मेर आपके गवाही से राम लाँ जी का निर्ना आया है तो अपर अермुया जी पेलिअ då मने दिया जायार आनंद करेंगे हम भी है हम भी भगवान राम के सब्सक्राइब व॑ल ड़ बाँ बन जाएंगे क्या बीज़ाता है तो हम देख रहे हैं पूरे देश में उत्सा है सभी लोग प्रफुलित हैं कई तरह की भेट स्वगात लेकर कि ऐउध्या पहुंच रहे हैं जगा जगा से हम देख रहे हैं इस तरह की जो खबरे आ रही है आप ज़ब जाएंगे क्या आपने कुछ सोचा है किस प्रकार क्यों आवर्श रहा है। कि अपने कोई दे दिया तो क्या झाल अब हम एक देख रहे हैं कि जिस प्रकार से ये घडिया नजदीक आ रहे हैं चित्र भी बदल रहा है अगर आप राजनितिक परिपेक्ष में भी बात करें जो जो विपक्ष पहले मानता नहीं था राम की अस्थित्य को ही नहीं मान रहा था अब वो कह रहा है कि राम तो सब क अब करके सनातन धर्म का आप जानते हैं तीन राजियों में हार गये के कि अध्य निधि ने जब सनातन धर्म का बिरोध किया था फेली बार मिने jurisd कि संकराचारी की भूमिका होती क्या है उह हमें बताएं मैं भी रामानन्ताचारी हूं जर्टेने के उल पूलाणा जब जब सनातन धन्धर्म पर कुठा रागात अग्हात तब बोले विरुद करें मुखर हूं पर कियो मैं मुखर हुआ और मैंने कह दिया था कि सरातन दर्म का विरूद करने वालों को दंड मिलेगा और चुनाओने दंड दे दिया दो जार चॉविस में भी दंड मिलेगा अच्छा मिलेगा तो इससे अगर बचना है तो विपक्ष को क्या एडवाइज क्या करेंगा जिस हिंदू राष्ट्र की हम कल्पना करते हैं जिस हिंदू राष्ट्र का हम सपना देख रहा है देश आप क्या मानते हैं क्या उस काल का प्रारंब हो चुका है हिंदू के उतकर्ष का प्रारंब तो हो चुका है अब हिंदू राष्ट्र बनेगा कि नहीं बनेगा तो प्रतेक अपमान का बद्ला लेने की इस्तितिति हम आ गए है तो यह जो प्रेजेंट जन्रेशन है मैं आखरी सवाल आप से पूछा जो प्रेजेंट जन्रेशन है जिसने इस पूरे कालखंड को नहीं देखा आंजोलन के आज वो उसका जो फल्शुरुति वो देख रही है उ उसके लिए क्या मैसेज है आपका मैं उसके वो शयद इसकी इसकी कंपीड़ता नहीं समझते तीन बाते अब तो बच्पन को प्रबुद्ध करना होगा यवन को सुध करना होगा और बृद्धावस्था को सिद्ध करना होगा और हम अब हम विक्षित भारत बनाएंगे अब जब यह सपना साकार होते हुए दिख रहा है मुझे एक बात बताईए आप एकदम आप यूनो ऑनिस्ली के जब यह अंदोलन शुरू हुआ था तब क्या मन में ऐसा भाव था कि हो पाएगा संपून्द था हम सफल होगा इसा हमारे मन में था मैं आनिस्ली कह रहा समय तक बता दिया था कि इस समय तक निरने आ जाएगा मैंने कह दिया था कि दो हजार और निस के शह दिसंबर के पहले निरने